फ्रेंड्स, टोक्यो ओलंपिक में हिंदुस्तान को गोल्ड मेडल दिलाने वाले Neerajchopra पर पूरे देश को नाज है। ओलंपिक गेम में भारत को केवल नौ गोल्ड मेडल मिले थे, लेकिन अब उन्होंने दसवां गोल्ड मेडल दिला दिया है। नीरज ने भाला फेंकने में इवेंट में इतिहास रचा और एथलीट्स में मेडल जीतने वाले पहले भारतीय हैं। अब दोस्तों, वैसे तो देश में क्रिकेटर के अलावा अन्य खेलों को उतनी पहचान नहीं मिलती है जितनी की मिलनी चाहिए, लेकिन Neerajchopra तेईस साल की उम्र में ही इतिहास रचकर सभी युवाओं के प्रेरणा बन गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स कि आखिर कौन है Neerajchopra. 24 दिसंबर 1997 को हरियाणा के खांदरा गांव में Neerajchopra का जन्म हुआ था। Neerajchopra गरीब किसान परिवार से हैं और 11 साल के उम्र में ही मोटापे के शिकार हो गए। उनका वज़न बढ़ते हुए देख घर वालों ने मोटापे को कम करने के लिए नीरज को खेल कूदने की सलाह दी, जिसके बाद से वो वज़न कम करने के लिए पानीपत के शिवाजी स्टेडियम में जाने लगे। और फ्रेंड्स, एक आम भारतीय लड़के की तरह ही पहली पसंद क्रिकेट हुआ करता था, लेकिन जैवलिन थ्रो करने वाले खिलाड़ी को देखकर उनके मन में आया कि मैं तो इसको और भी ज़्यादा दूर फेंक सकता हूँ। दोस्तों, इससे Neerajchopra के मन से क्रिकेट आउट हो गया और जैवलिन थ्रो ने एंट्री लिया। और सबसे पहले 2012 में एथलीट्स चैम्पियन में गोल्ड मेडल जीतने के बाद नीरज ने 2016 में पोलैंड में आई ए ए एफ वर्ल्ड में चैम्पियनशिप में eighty six point four eight metre भाला फेंककर गोल्ड मेडल जीता था। और इसी उपलब्धि में उन्हें जूनियर मिशन ऑफिसर की नियुक्ति मिल गई। अब आर्मी के जॉब मिलने के बाद से नीरज ने एक इंटरव्यू में कहा था कि मेरे पिता एक किसान हैं और माँ एक हाउसवाइफ है और मैं एक जॉइंट फैमिली से हूँ और मेरे परिवार में किसी की भी सरकारी नौकरी नहीं है, इसलिए ये सब मेरे लिए खुश हैं। उन्होंने कहा था, मैं अपनी ट्रेनिंग जारी रखने के साथ साथ अपने परिवार की आर्थिक मदद भी करूंगा। हालांकि जॉब पाने के बाद से भी प्रैक्टिस नहीं छोड़ी और आगे चलकर 2018 में इंडोनेशिया के जकार्ता में हुए एशियन गेम्स में उन्होंने 88.06 मीटर थ्रो करके गोल्ड मेडल जीता। लेकिन दोस्तों 2018 में ही एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ गेम्स के परफॉर्म के बाद से नीरज के कंधे के चोट के शिकार हो गए और इस वजह वो काफ़ी वक्त तक खेल से दूर रहे थे। हालांकि दोस्तों, सही समय पर वापसी करते हुए Neerajchopra ने इतिहास रच दिया और 87.58 मीटर का थ्रो करके इन्होंने भारत को गोल्ड मेडल दिला दिया। और फ्रेंड्स, इस तरह से गरीब किसान परिवार Neerajchopra सभी के लिए एक्सप्रेशन बन चुके हैं।